Welcome to INEXT exam. आज है 8 दिसंबर 2022 और 8 दिसंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 7 दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये मनाया क्यों जाता है? तो रक्षा मंत्रालय द्वारा सैनिकों, नाविकों और वायु सैनिकों को सम्मानित करने के लिए हर साल 7 दिसंबर को ये सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 7 दिसंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमानन दिवस भी मनाया जाता है। इस बार 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस और बीएसएफ का अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया गया। 2 दिसंबर को राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस और गुलामी के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 3 दिसंबर को विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस और अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस मनाया गया। 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया गया। 6 दिसंबर को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 66वीं पुण्यतिथि मनाई गई। तो दिसंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत कहां बारह में विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन करेगा? तो अभी अपना देश भारत बारह में विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन फिजी में करेगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। 15 फरवरी 2023 से 17 फरवरी 2023 तक ये बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन फिजी में आयोजित किया जाएगा। और इस बार के विश्व हिंदी सम्मेलन की थीम क्या है?
इस बार की थीम है Hindi from traditional knowledge to artificial intelligence. अच्छा, यहाँ पे विश्व हिंदी सम्मेलन की बात है तो ध्यान रखना, एक विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है और एक राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। तो जो विश्व हिंदी दिवस है वो 10 जनवरी को मनाया जाता है और राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को। दोनों में डिफरेंस है, ध्यान रखना है। विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को और राष्ट्रीय हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। अच्छा, तीन तरह के इंपोर्टेंट डे होते हैं, एक राष्ट्रीय, एक विश्व और एक अंतर्राष्ट्रीय। तो इनमें अंतर क्या होता है? तो जो राष्ट्रीय दिवस होते हैं वो किसी एक पर्टिकुलर कंट्री में मनाए जाते हैं, किसी एक पर्टिकुलर देश में मनाए जाते हैं। विश्व दिवस दुनिया के हर देश में मनाए जाते हैं, दुनिया के हर देश में विश्व दिवस मनाए जाते हैं। और जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस होते हैं वो एक से ज्यादा देश में मनाए जाते हैं। तो इन तीनों डेज में याद रखना है आपको डिफरेंस क्या होता है। इंटरनेशनल डे, नेशनल डे और वर्ल्ड डे, तीनों में डिफरेंस आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बांग्लादेश भारत इक्यावनवां मैत्री दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 6 दिसंबर को बांग्लादेश भारत इक्यावनवां मैत्री दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये बांग्लादेश की स्वतंत्रता को चिन्हित करने के लिए बनाया जाता है। अब बांग्लादेश, तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल्ला हामिद। अच्छा, बांग्लादेश में वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन शुरू होगा। बांग्लादेश के क्रिकेटर रूबल हुसैन ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज बने हैं तमीम इकबाल। वसीफा नाजरीन केटू फतेह करने वाली बांग्लादेश की पहली महिला बनी है। बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं तमीम इकबाल, इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। बांग्लादेश ने मुस्तफिजुर रहमान को भारत में अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया है। और सत्रह में मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में बांग्लादेश को कंट्री ऑफ फोकस चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की एशिया और प्रशांत क्षेत्रीय बैठक की मेजबानी करेगा? तो अभी सिंगापुर अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की एशिया और प्रशांत क्षेत्रीय बैठक का मेजबान है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब सिंगापुर, तो ये है मैप में सिंगापुर। सिंगापुर की कैपिटल क्या है? Singapore city. Singapore की करेंसी क्या है? Singaporean dollar. और सिंगापुर के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? हलीमा याकूब।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने मध्य एशियाई देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों के सम्मेलन की मेजबानी की है? तो अभी अपने देश भारत ने मध्य एशियाई देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों के सम्मेलन की मेजबानी की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में योगेंद्र अलग का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो योगेंद्र अलग ये एक प्रसिद्ध अर्थशास्त्री थे और पूर्व केंद्रीय मंत्री भी थे, अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये थे योगेंद्र अलग, अभी तिरासी वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दिग्गज शटलर सुकांत कदम ने पेरू पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल में कौन सा पदक जीता? तो दिग्गज शटलर हैं सुकांत कदम, इन्होंने अभी पेरू पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल में स्वर्ण पदक जीता है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले ड्रोन प्रशिक्षण सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है? तो केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने भारत के पहले ड्रोन प्रशिक्षण सम्मेलन का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, इसका उद्घाटन हुआ कहां पे है? इसका उद्घाटन हुआ है चेन्नई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बीबीसी की 100 प्रतिभाशाली महिलाओं की सूची में कितनी भारतीय महिलाओं को शामिल किया गया? तो बीबीसी यानी कि ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन, इसने अभी 100 प्रतिभाशाली महिलाओं की लिस्ट जारी की है, जिनमें 4 भारतीय महिलाओं को शामिल किया गया है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब ये 4 भारतीय महिलाएं कौन है? एक है प्रियंका चोपड़ा, दूसरी है एविएशन इंजीनियर सिरसा बांदला, तीसरी है लेखिका गीतांजलि श्री और चौथी है सामाजिक कार्यकर्ता स्नेहा जावाले। कौन है? स्नेहा जावाले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गूगल ने किस देश में गलत सूचना विरोधी अभियान शुरू किया है? तो अभी गूगल ने अपने देश भारत में गलत सूचना विरोधी अभियान शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये फेक न्यूज की वजह से शुरू किया गया है। गूगल ने फेक न्यूज की वजह से ये गलत सूचना विरोधी अभियान इंडिया में शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश 2023 के अंत तक विश्व का 8वां सबसे बड़ा विज्ञापन बाजार बन जाएगा? तो अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2023 के अंत तक विश्व का 8वां सबसे बड़ा विज्ञापन बाजार अपना देश भारत बन जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे ओएनजीसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अभी अरुण कुमार सिंह को ओएनजीसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
ये हैं बीपीसीएल के पूर्व अध्यक्ष अरुण कुमार सिंह और अब इनको ओएनजीसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। अच्छा, ओएनजीसी यानी कि oil and natural gas corporation, इसकी स्थापना कब हुई? 1956 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? देहरादून में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? राजेश कुमार श्रीवास्तव। अच्छा, अभी प्रीति सूदन को संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया। लक्ष्मी वेंकटेश को आईएनटीयूसी कर्नाटक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया। सेबी ने सुंदरमण राममूर्ति को बीएसई का नया एमडी एंड सीईओ घोषित किया। अरुण गोयल को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का चुनाव आयुक्त बनाया गया। आईओए की एथलीट कमीशन का अध्यक्ष मैरी कॉम को चुना गया। गुजरात क्रिकेट संघ का नया अध्यक्ष धनराज परिमल नाथवानी को चुना गया। सुमित्रा चरत राम पुरस्कार से उमा शर्मा को सम्मानित किया गया। और विनीत कुमार ने खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के सीईओ के रूप में कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपने नवीनतम परमाणु स्टील्थ बॉम्बर का अनावरण किया? तो अभी अमेरिका ने अपने नवीनतम परमाणु स्टील्थ बॉम्बर का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अमेरिका ने nuclear bomber B two one Raider का अनावरण किया है और ये अमेरिका का नवीनतम परमाणु स्टील्थ बॉम्बर है। अब अमेरिका, तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? Joe Biden. अमेरिका ने भारत को करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया है। अरोड़ा मिलर ने अमेरिकी राज्य मैरीलैंड के उपराज्यपाल का पद संभाला है। अमेरिका और दक्षिण कोरिया ने विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास का आयोजन किया और अमेरिका ने अपनी नई राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति भी जारी की है। इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती है? कूप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारतीय महिला क्रिकेट टीम का बल्लेबाजी कोच नियुक्त किया गया? तो पूर्व क्रिकेटर हैं एच कानिटकर, यानी कि ऋषिकेश कानिटकर। इनको अभी भारतीय महिला क्रिकेट टीम का बल्लेबाजी कोच नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं ऋषिकेश कानिटकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारोत्तोलन विश्व चैंपियनशिप में मीराबाई चानू ने कौन सा पदक जीता है? तो अभी भारोत्तोलन विश्व चैंपियनशिप में मीराबाई चानू ने रजत पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये जो भारोत्तोलन विश्व चैंपियनशिप है ये कहाँ चल रही है? ये कोलंबिया में चल रही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस देश में माउंट सेमेरू ज्वालामुखी फटा है? तो अभी इंडोनेशिया में माउंट सेमेरू ज्वालामुखी फटा, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला गोल्ड एटीएम कहां खोला गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आरसी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.